हमारे साथ इस वक्त वृंदावन से पदयात्रा में, हिंदू सनातन एकता पदयात्रा में शामिल होने आए स्वामी बलराम आचार्य जी है, जो इस वक्त Bageshwar Dham सरकार के आह्वान पे पदयात्रा में शामिल हुए। आइए इनसे बातचीत करते हैं। गुरु जी, कैसे देख रहे हैं इस सनातन Hindu Ekta Padayatra को?
आज मुझे बड़ा गर्व हो रहा है कि हमारे Bageshwar Dham सरकार पंडित Dhirendra शास्त्री जी ने हर प्रकार से जात पात की करो विदाई और सभी Hindu हैं भाई भाई का जो नारा दिया है, इसमें सबसे बड़ी बात है हमें ये सोचना चाहिए कि कोई बड़ा नहीं, कोई छोटा नहीं, हम सब समान हैं, हम सब सनातनी हैं। और इस एकता यात्रा से महाकुंभ से पहले एक कुंभ के दर्शन मुझे यहाँ प्राप्त हो रहे हैं, जिसमें लाखों की संख्या में भक्त निस्वार्थ भाव से कर्म करो तो फल मिलता है, आज नहीं तो कल मिलता है, जितना गहरा होगा कुआं उतना मीठा जल मिलता है। जिन्होंने इतना परिश्रम करके इस यात्रा को सफल बनाने के लिए दिन और रात परिश्रम किया है, हमारे Bageshwar Dham सरकार कल रात्रि काल में भोजन कर रहा था, उनके चरणों को ओर देख रहा था, मैंने पूछा आपको तकलीफ नहीं होती? बोलते मुझे खुशी मिल रही है, मुझे आनंद मिल रहा है। और जब मेरे पीछे इतने भक्त लोग चल रहे हैं जो सनातन के लिए, Hindu राष्ट्र के लिए लगे हुए हैं, तो मुझे तकलीफ क्यों, दर्द क्यों? तो ये उनकी सरलता है और हमें भी उनका साथ देना चाहिए। इसके लिए समस्त धर्माचार, ब्रजाचार, भागवताचार, संत लोग आकर के इस यात्रा में सम्मिलित हुए हैं। और मैं भी सात किलोमीटर से लगातार उनके साथ में रहा। अभी दर्शन करके ही मैं रामलला के आया हूँ, राजा राम जी के। और हम यही चाहते हैं कि Hindu राष्ट्र बने, हम सब एक हों, हम सब एक हों, अभी नहीं तो कभी नहीं।
अच्छा, गुरु जी ने कहा है कि भारत, जो उद्देश्य है उनका इस यात्रा का कि भारत को Hindu राष्ट्र बनाना है, कैसे देख रहे हैं इस उद्देश्य को? Hindu राष्ट्र से मतलब क्या है, थोड़ा अच्छे से समझाइएगा।
Hindu राष्ट्र का अर्थ ये नहीं है कि जैन भाई हमसे दूर हो जाएं, सिख भाई हमसे दूर हो जाएं। Hindu राष्ट्र का अर्थ है कि सब उंगलियां समान है, बस मुट्ठी बनने की देरी है। जब मुट्ठी बनेगी वह सनातन राष्ट्र होगा, Hindu राष्ट्र होगा। Hindu कभी हिंसक नहीं हुआ है, ना किसी को कष्ट दिया है, लेकिन हाँ, जब छेड़ोगे तो फिर छोड़ेंगे नहीं।
गुरुजी, Sambhal में बीते दिनों जो जामा मस्जिद है, श्री हरिहर मंदिर होने का दावा किया जाता है, इसके बाद एक टीम जाती है सर्वे करने, हिंसा हो जाता है, कैसे देखते हैं?
मैं तो बार बार कहूँगा, जितने मस्जिद हैं उनको खोद करके देखिए, वहाँ मंदिर ही निकलेगा। क्योंकि आप ये बताइए कि Hindu राष्ट्र भारतवर्ष, जहाँ पर सदैव मंदिरों में भगवान का पूजन होता रहा है, सनातनी पूजन करते रहे हैं, उसको विध्वंस करके, चाहे बाबर हो औरंगजेब हो, विध्वंस करके वहां पर मस्जिद बना दी गई। देखिए, हम आपके धर्म को छेड़ नहीं रहे, नहीं कुछ कह रहे हैं, आप हमारे मंदिरों को क्यों तोड़ रहे हैं?
आज कृष्ण जन्मभूमि के लिए लगातार संसद हो रही है, किस तारीख को भी हुई, 27 को भी केशव धाम में हुई, मैं वहां उपस्थित रहा और एक ही हमने मांग की है, भैया बड़े प्रेम से हमारी वस्तु हमें दे दी जाए, और जब नहीं देंगे उसके लिए फिर दूसरा हमारा संविधान है, उसके द्वारा हम अपना हक लेकर के रहेंगे।
तो क्या लगता है गुरुजी, जो Bageshwar Dham सरकार है, अगली पदयात्रा Mathura वृंदावन की तरफ जाने वाली है इनकी?
<laughs> कल ही ये घोषणा वहां मंच पर की गई और हमने आह्वान में यही कहा कि आप दिल्ली से वृंदावन आइए या ब्रज से वृंदावन से हम दिल्ली की यात्रा करेंगे। तो रात्रि काल उन्होंने एक बात कही कि इस महाकुंभ के बाद ब्रज वृंदावन धाम से दिल्ली की ओर यात्रा पद यात्रा होगी।
तो अगली पदयात्रा वृंदावन से दिल्ली की तरफ जा रही है।
जी हाँ, जी हाँ, अगली पदयात्रा ब्रजधाम से चौरासी कोस से गोकुल नंदगांव आदि से होकर के पहुंचेगी दिल्ली की ओर। राधे राधे, जय सिया राम।
जय श्री राम गुरुजी।